सूर्य का राशि परिवर्तन आपके जीवन को चमकाएगा या फिर आपके जीवन में अंधकार छा जाएगा?
सत्रह तारीख को जब राशि परिवर्तन करेंगे सूर्य देव, चार ग्रह इकट्ठे होंगे सिंह राशि के ऊपर, तो क्या होगा उस दिन? क्या होगा भाई? गुस्सा बढ़ेगा, लड़ाई झगड़ा होगा, एक्सीडेंट के योग बनेंगे, लेकिन दो दिन का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहेगा। क्यों? क्योंकि चंद्रमा के साथ जब सूर्य होता है तो मत्स्य योग बनाता है।
नमस्कार जी, मैं Shefali secret of your life programme में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं। ज्योतिष एक ऐसा गहरा समुंदर है, जितना हम नीचे जाते जाएंगे उतना हम गहराई को प्राप्त करते जाएंगे। तो आज बात करेंगे हम किंग की, यानी कि सूर्य देव की, यानी कि कुंडली के राजा की। सूर्य का राशि परिवर्तन आपके जीवन को चमकाएगा या फिर आपके जीवन में अंधकार छा जाएगा, आज इस बात पर चर्चा करेंगे। हम पहले स्वागत कर लेते हैं प्रोफेसर Gurdeep Arora साहब का। प्रोफेसर साहब, ओम नमः शिवाय।
नमस्कार, ओम नमः शिवाय। शेफाली जी।
ओम नमः शिवाय गुरुजी। प्रोफेसर साहब, सूर्य का राशि परिवर्तन क्या हमारे जीवन को चमकाएगा या फिर छाएगा हमारे जीवन में अंधकार? आज इसी बात पर हम चर्चा करेंगे। प्रोफेसर साहब, सूर्य जब भी सूर्य राशि परिवर्तन करता है तब हम उसको संक्रांति बोलते हैं। कई बार क्या होता है, जैसे कि साल में बारह महीने हैं, बारह महीनों में कुछ महीना या कुछ महीने ऐसे होते हैं जो हमारे खराब निकलते हैं। पहले तो ये सवाल है मेरा कि ये ऐसा खराब क्यों जाते हैं? ये सब कुछ लेना देना जो है वो सूर्य का ही है। प्रोफेसर, दूसरी बात ये है, कई बार इंसान कहता है कि जब कत्तक का महीना आता है तब मेरा खराब जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि जब सावन का महीना आता है तब मेरा खराब होता है, और कुछ लोगों का कहना है जब सूर्य सिंह राशि में आते हैं तब मेरा खराब होता है। तो प्रोफेसर, ये सब कुछ क्या हम ज्योतिष के आधार से जान सकते हैं या सिर्फ सूर्य का ही जब राशि परिवर्तन होता है तभी खराबी आती है?
बहुत अच्छा प्रश्न शेफाली जी, आपने आज आपने बात की देवों के देव सूर्य देव की। वैसे देवों के देव तो महादेव हैं, लेकिन पृथ्वी में इस वक्त जो हमें दिखाई देते हैं, जिनको हम अनुभव कर सकते हैं, जिनका हम ताप ले सकते हैं, वो सूर्यदेव है, जिनके बारे में हम जान सकते हैं। जो सामने दिखाई देता है, मतभेद नहीं करता किसी के साथ। आज मैं इधर धूप दे रहा हूँ तो इस घर में धूप नहीं देगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर बादल आपके शहर के ऊपर, एरिया के ऊपर है तो सभी के ऊपर ही वो शाइन नहीं देगा। अगर किसी के ऊपर बादल नहीं आए तो सबके ऊपर वो धूप देंगे ही देंगे, किसी के साथ मतभेद नहीं करते। लेकिन हाँ, एक बात जरूर है, जो इंसान का जन्म होता है उस इंसान का सूर्य देव कौन सी राशि में उदय हुए उस हिसाब से लेखा जोखा इंसान का लिखा जाता है। थोड़ी सी कैलकुलेशन बताने वाला हूँ, इसको ध्यान से समझिए। अगर आप इसको समझोगे नहीं, वैसे शेफाली जी ऑफलाइन में मुझे बोल रहे थे आप ज्योतिषियों के लिए एपिसोड करते हो, आम जनता के लिए नहीं करते, क्योंकि मैं हमेशा लगन की बात करता हूँ। जो 90% या 95% ज्योतिषी हैं वो राशि की बात करते हैं। तो जो राशि की बात करते हैं वो समझ लीजिए मैं बात करता हूँ ए बी सी और फर्स्ट तक, सेकंड तक या थर्ड तक, यानी कि जो मैं बात करता हूँ मैं टेंथ क्लास से ऊपर की बात करता हूँ, जो कि पढ़े लिखे ज्योतिषी ही जान सकते हैं। आम जनता के लिए मैं शायद कम बोलता हूँ या उनको समझ नहीं आती होगी, इसलिए शेफाली जी बोलते हैं अगर अपना अनुभव आप पूरी दुनिया को देना चाहते हो तो राशि के बारे में जरूर थोड़ा मोटा बोलिया कीजिए।
जी प्रोफेसर साहब, आप जैसे कि सारी दुनिया के ज्योतिषी ये बात करते हैं कि आपके ऊपर साठ सती लगती है, लेकिन आप ऐसा नहीं बोलते। आप कहते हैं कि सूर्य की साठ सती देखो, हालांकि कोई ज्योतिषी नहीं देखता। तो आज हमने एपिसोड भी जो किया है वो राशि के ऊपर ही है, यानी कि सूर्य का राशि परिवर्तन। तो मुझे लगता है कि आपके परिवार के लोग अब खुश होंगे कि इस साल प्रोफेसर साहब ने बहुत अच्छा काम किया कि जो महीने के महीने हमें राशि परिवर्तन बताना शुरू किया कि हमारा ये वाला महीना कैसे गुजरेगा।
शेफाली जी, सूर्य राशि परिवर्तन करेगा 17 तारीख को।
जी।
17 तारीख को जब राशि परिवर्तन करेंगे सूर्य देव, तो सूर्य देव के साथ चंद्र भी होंगे, मंगल भी होंगे, बुध भी होंगे, चार ग्रह इकट्ठे होंगे सिंह राशि के ऊपर। अगर सिंह राशि के ऊपर चारों के चारों ग्रह इकट्ठे हुए तो क्या होगा? गुस्सा बढ़ जाएगा, एनर्जी दो दिन के लिए इतनी ज़्यादा होगी, बाइक धीरे चलाना भाई एक्सीडेंट भी हो सकता है जिसकी सिंह राशि है, लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं, मन परेशान हो सकता है, इंसान घर बार छोड़ के जा सकता है, क्योंकि उस दिन चंद्र और बुध का भी मेल होगा। जिस दिन सूर्यदेव राशि परिवर्तन करेंगे, चंद्र भी उसी ग्रह में उसी राशि में बैठे होंगे, सिंह राशि में। तो क्या होगा उस दिन? क्या होगा भाई? गुस्सा बढ़ेगा, लड़ाई झगड़ा होगा, एक्सीडेंट के योग बनेंगे, इंसान घर छोड़ के जा सकता है उस दिन गुस्से से। यानी कि वो सिंह राशि के लिए दो दिन बहुत खराब जाने वाले हैं। हालांकि मंगलदेव दूसरे दिन चेंज हो जाएंगे, मंगलदेव राशि परिवर्तन कर जाएंगे, लेकिन दो दिन का प्रभाव बहुत ज्यादा रहेगा। क्यों? क्योंकि चंद्रमा के साथ जब सूर्य होता है तो मत्स्य योग बनाता है। फिर 18 तारीख को हमारा शुक्रदेव भी उदय हो जाएंगे, क्योंकि उदय कैसे होते हैं? जब कभी शुक्र के साथ सूर्य होते हैं या गुरु के साथ होते हैं तो कहते हैं तारा डूब गया।
तारा डूबने का मतलब ये होता है कि कोई भी हम मंगल कार्य नहीं कर सकते, शुक्र खराब चल रहे हैं, शुक्र अस्त चल रहे हैं। तो 18 तारीख के बाद शुक्र उदय हो जाएंगे। मैंने बताया था पिछले एपिसोड में कि जब भी कोई मंगल कार्य करने हैं 18 तारीख के बाद कर सकते हो। मंगल भी चेंज हो जाएंगे, फिर चंद्र भी चेंज हो जाएंगे, लक्ष्मी योग रहेगा उन्नीस तारीख को, तो वो योग अच्छा रहेगा। ऊपर से बुध आदित्य योग रहेगा सिंह राशि में, वो तीन दिन के बाद सिंह राशि वाले ठीक रहेंगे, तीन दिन के बाद। लेकिन तीन दिन जो समय जाने वाला है सिंह राशि के लिए बहुत ज्यादा खराब जाने वाला है। ये मैंने राशि के ऊपर बताया, मैं आपको सूर्य की और बारीकियां बताता हूं, मेरा एपिसोड लंबा हो जाता है। अगर मैं पर्टिकुलर एक ही राशि के बारे में बताऊं कि कैसा होगा जब सूर्य देव राशि परिवर्तन करते हैं तो सिंह राशि के लिए कैसा होगा, तो मैंने बता दिया सिंह राशि के लिए खराब जाने वाला है। क्यों खराब जाने वाला है मैं आपको सब कुछ बारीकी में बताता हूं। चौदह पंद्रह अप्रैल को सूर्य देव मेष राशि में आते हैं। जितनी भी कुंडलियां हैं पूरी दुनिया में, जितनी भी कुंडलियां हैं मेष राशि वालों के, मेष राशि में सूर्य देव आते हैं। तो अगर आपका जन्म 14 अप्रैल से लेकर 14 मई के बीच बीच में हुआ तो आपका पहले से ही सूर्यदेव वहां पे बैठा होगा। तो मेष राशि में भी जब सूर्यदेव आते हैं 14 अप्रैल से लेकर 14 मई तक, समझ लीजिए वो मेष राशि के लिए बहुत ज्यादा खराब हो जाता है। कहते हैं 14 अप्रैल से 14 मई तक सूर्य उच्च का हो जाता है, लेकिन मेष राशि वालों के लिए खराब होता है। अपने रिश्ते सगे संबंधी जो होते हैं उनके लिए खराब होता है, जिनका जन्म इस वक्त हुआ, ऊपर से राशि भी वही हुई, रिश्तेदारों के साथ बनती नहीं है, और जो दोस्त मित्र होते हैं वो धोखा देके चले जाते हैं। जिसको वो सब कुछ अपना समझता है, प्यार समझता है, वो छोड़ के चला जाता है। अगर कहीं मेष ही लगन हुआ और मेष ही राशि हुई तो ये मैंने थोड़ा सा बारीकी में बताया, लेकिन इसके बारे में पूरा एपिसोड करूंगा, अगला एपिसोड मैं इसके बारे में करूंगा। लेकिन पहले शेफाली जी की बात का जवाब दे दूं कि आप राशि के बारे में बताइए, जब सूर्य देव सिंह राशि में जाएंगे तो वो कैसा रहेगा। कोई भी ग्रह पूरी दुनिया में, चाहे कोई भी ग्रह हो, जहां पे वो बैठा हुआ है, गोचर करता हुआ अगर वो ग्रह वहां पे आ जाए तो वो अच्छा नहीं होता। यानी कि सिंह राशि में सूर्य देव आने वाले हैं। 15 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक सूर्य देव कौन सी राशि में रहेंगे? सिंह राशि में।
तो सिंह राशि में जब ये एक महीने के लिए रहेंगे तो एक महीने में जितने लोगों के जन्मदिन आते हैं 15 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक, वो सभी के सभी ही परेशान रहेंगे, क्योंकि सूर्यदेव पहले से ही वहां पे बैठा हुआ है। तो अगर सूर्यदेव गोचर करते हुए अपने सिंह राशि में आते हैं, उसी जगह पे वो खराब करेंगे, वो राजा की तरह रहना शुरू करेगा। उसके जो दोस्त मित्र होते हैं वो जलेंगे, जो उसके बॉस होंगे वो नौकरी से निकाल देंगे। ये काम अकड़ के करता है, काम अच्छा नहीं करता है, इसको रिजाइन दो। जो ऊपर सरकारी ओहदे वाले होंगे नौकरी से निकालने की कोशिश करेंगे। देखिए, अगर कहीं जिसका सिंह राशि का सूर्य है तो सिंह राशि में सूर्यदेव आ गए अभी, तो ये नहीं होता कि अगर किसी का सूर्य सिंह राशि का तो बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छा होता है, बुरा नहीं होता। लेकिन अगर गोचर करता हुआ सूर्यदेव वहां पे आ जाए तो वो कभी भी अच्छा नहीं होता। जब कभी सूर्यदेव संक्रांति करते हैं, यानी कि राशि परिवर्तन करते हैं, तो उसको संक्रांति बोली जाती है। तो मेष राशि के लिए कैसा होगा? अगर कहीं मेष पहली राशि के बारे में बताऊं तो रब राशि परिवर्तन करेंगे सूर्यदेव, तो इसका मतलब पंचम घर में सूर्यदेव आ जाएंगे। अगर कहीं पंचम घर में पहले से ही सूर्यदेव बैठे हुए हों तो मेष राशि के लिए खराब जाने वाला है, बच्चों से अनबन बढ़ने वाली है।